देखे बिहार में बिमान पर बावाल जा रही है नीती सरकार ने मंत्री मंडल के फैसले में इस्पेसल जेट प्लेन खरिदने को अनुमती क्या दी और इसके बाद से जो बयान भाजी हो रही है वो अब भी जा रही है भारती जंता पाटी नीतीश कुमार और तेजस्वी आदो की सरकार पर हमलावर है लेकिन ऐसे में आज मुख्यमंद्री नीतीश कुमार ने बीजेपी को करारा जवाब दिया है देखे प्रकास पर्व के मौके पर आज सीम नीतीश कुमार ने बीजेपी को गजब का सुनाया है मुख्यमंद्री नीतीश कुमार गुस्से में भी नजर आते हैं और आज प्रकास पर्व के मौके पर आज गुरुद्वारा जाकर सीम नीतीश ने माधा टेका है इसके बाद सीम नीतीश ने स्पेसल जेट प्लेन जो बिहार सरकार खरीद रहे है इसको लेकर किस तरीके से सुनाया है अपने विरोधियों को जरा वो सुन लिजी लोग आए लेकिर आप देख लिए कि कितना अच्छा हर चीज कितना बढ़िया से तरफ है और लोगों को बढ़ी कुसी होती है हम लोगों को बढ़ा आनंद आता है कि उनका जनम यहीं हुआ था इसलिए अब सब जगा से ना सिर्फ देश बल्कि बाहर के रहने वाले लोग भी आते हैं तो कितनी कुसी की बात है और सब का ख्याल रखा जाता है उनके सुरक्षा का भी ध्यान रखा जाता है इस तरह से स है तो अब सुना ही नहीं पड़ा है तो अब जानते नहीं है कि हम लोग रखे नहीं थे आउसके बाद उसको दे दिये थे जो ट्रेनिंग होता है वहां और फिर हम लोग लाए थे आप समस्ते ही कितरा पढ़िया लाए थे भाड़ा उसको लाए और अब उसके बाद यहीं देखा गया कि नहीं अगर अपनी तरफ से भी आ जाएगा सरकार का था बड़ा अचारा इस सब के हित में है हमको आशर लगता कि कौन क्या बोलता है अजिर आप पूछ लीजिएग पहले ही लोग क्या बोलते रहते थे कि अपना खरदाना चेहिए सेमितीस कुमार की भी बहुत बड़ी परतिकिया सामने आई है बिमान पर भावाल जारी है और इस भावाल के बीच है स्रीम नितीस का बड़ा बयान सामने आए है अपने विरोधियों को खूब सुनाया है मुखे मदर नितीस कुमार ने ठाहला आप आप लिए भी आजिके स आद मने रहें धन्य बार